आपने अक्सर सुना होगा कि ये नेता तो बहुत इमानदार है लेकिन इसकी फैमिली ने करोड़ों बना लिये इसकी फैमिली ने कई कमपनी इसको फाइदा पहुंचा दिया आज जो किस्सा में आपको सुना रहा हूँ वो हर एक के लिए जानना बहुत जरूरी है बात कुछ है बात कि ऊत्र करता है क्यार्च लड़ों एक संटोस के पास आता है और दो सकता के चुटी मांगता अर तो ए जीजवर उसको बूलता है कि मेरे पास काम बहुत है आप एक हफ्ते की चुटी में दे सकता है कुछ देर सोचने के पात सचिन लोटता है और हांटमें एक बोले सर मैं बनारज जा रहा हूं नमो सर के चुनाव प्रचार के लिए आश्चिर चकिस संतोष उसको बूलता है कि ठीक है आप कल आईए मैं आपको जवाब दो हमारी कंपनी में की ववस्ता है हम हर एंप्लाई की प्रोफाइल देख सकते हैं सचीन के बाद जाने के बाद जब संतोष कंप्यूटर पर उसकी प्रोफाइल देखता है तो उसके पाओ के नीचे से जमीन खसर जाती है क्योंकि सचीन का पूरा नाम सचीन पंकश मोदी है और उसके पिता का नाम पंकश दामोदर मोदी यहां मैं एक बात बताना आपको जरूरी समझता हूँ नरेंजी मोदी 2014 में प्राइम मिनिस्टर बने है लेकिन गुजराद के मुख्यमंतरी वो पिछले 12-13 सालों से थे और सचीन हमारी कंपनी में 2010 से काम कर रहा था लेकिन किसी को भी पता नहीं था कि जो सचीन सामान नेस्टर पर काम कर रहा है वो गुजराद के मुख्यमंतरी नरेंजी मोदी का सगाप बाती जाए इसे कहते हैं फैमिली का सपोर्ट दोस्तों आज मैं आपसे रिक्विस्ट करता हूँ जो प्यार जो महबद जो भरोसा आपने आज तक नरेंजी मोदी के उपर रखा है वो कायम रखें और सारे आने वाले राज्यों के चुनाओं में नमोसर का हाथ मजबूत करें और आने वाले 2019 में न्यू इंडिया का सपना साकार करें दोस्तों न मैं राजस्तानी हूँ न मैं गुजराती हूँ मैं खिंदुस्तानी हूँ जैहिन जैमार